तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं SA20 2023 match number 30। अगर हम इस मैच की बात करें ना तो Pretoria Capitals versus Paarl Royals के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे बात करें प्रिटोरिया कैपिटल्स की तो इन्होंने भी ना क्वालिफाई कर चुके हैं, सेमीफाइनल में अपनी जगह बना चुके हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें Paarl Royals की तो Paarl Royals भी ना सेमीफाइनल में अपनी जगह बना चुके हैं, लेकिन सबसे नीचे हैं तो ये चाहेंगे ना कि इस मैच को जीता जाए, नीचे से थोड़ा ऊपर आया जाए। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स की बात करें, ये तो ऊपर है, हारे या जीते आई थिंक तब भी ऊपर ही रहेंगे। लेकिन प्रिटोरिया कैपिटल्स तो चाहेगा ना यार जीत के साथ चलते हैं अगर सेमीफाइनल में, तो जो कॉन्फिडेंस होता है ना वो थोड़ा सा हाई होता है। वैसे अगर हम इन दोनों टीमों की बात करें, जो इससे पहले इनके बीच में एक मैच खेला गया था, उस मैच को Paarl Royals ने 6 विकेट से हरा दिया था। किसको? प्रिटोरिया कैपिटल्स को। तो जो Paarl Royals की टीम है वो तो चाहेगी यार जैसे पिछले मैच में इनको हराए थे फिर से वैसे आते हैं, इनको रौनते हैं, मैच हराते हैं, क्या पता सेमीफाइनल में इन्हीं से सामना हो जाए। जब इनसे सामना होगा तो हम फिर से इन्हें पीट डालेंगे। वहीं दोस्तों प्रिटोरिया कैपिटल बोलेगा ना जीना, ऐसा करते ना सबको हमने हराया है, बस Paarl Royals को ना हराया, तो ऐसा करते इनको भी ना हार का मजा चखाते हो, दिखाते जब प्रिटोरिया कैपिटल आता है तो सामने वाली टीम को कैसे धुआं कर डालता है। तो भाई साहब ये जो मैच होगा कौन सी टीम करेगी अपने नाम? क्या प्रिटोरिया कैपिटल्स पिछली हार का बदला ले पाएगी या फिर दोस्तों जो Paarl Royals की टीम है वो फिर से प्रिटोरिया कैपिटल के सामने मैदान फतेह करेगी? अगर आप यह जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, बस करना क्या पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए आपको देखनी है। तो चलो फिर ना जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही भाई का सपोर्ट ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना आएगा। और करना क्या आपको कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और हाँ, अगर सभी मैचों में आपको फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफ़ी ज़्यादा फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मज़े में है। तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और किसी से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग जो मैच है ना ट्यूसडे सेवन्थ फरवरी इंडिया टाइम अनुसार नाइन पी एम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मैच खेला जाएगा सुपर स्पोर्ट पार्क सेंचुरियन में। यहाँ के मैदान पे इससे पहले 4 मैच खेले गए SA20 के, जिसमें से 2 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, और 2 ही मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे जो चेज और डिफेंड की कहानी है वो तो अभी बिल्कुल बराबरी की रही है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 177, 177 रन। टारगेट चेज की बात करें तो 169, 169 से नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 185, 185 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 169 से 185 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना थोड़ा सा हाई स्कोरिंग देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना बिल्कुल फ्लैट है, बैटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतर है। हेल्प की बात करें, जो गेंदबाज थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं, नकल बॉल स्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, बस उन्हीं को थोड़ा बहुत विकेट मिल जाते हैं, नहीं तो यहाँ पे सबकी पिटाई होती है क्योंकि जो सरफेस है ना बिल्कुल फ्लैट है। बाउंड्री लेंथ की बात करें वो भी मीडियम है, इसलिए यहाँ पे ना जो चौके छक्के हैं वो लगते रहते हैं, इसलिए जो यहाँ पे मैच होता है आपको हाई स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 42 से 47 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 170 से 185 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो प्रिटोरिया कैपिटल्स ने अपने घर में चार मैच खेला, तीन जीता, बस एक मैच हारा। यानी जो प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम है ना अपने घर में जबरदस्त परफॉर्मेंस कर रही है, जो भी आ रहा है इनको हरा के भेज दे रहा है। और दोस्तों Paarl Royals की बात करें तो Paarl Royals यहाँ पे पहली बार मैच खेलेगा, देखते हैं जब पहली बार यहाँ के मैदान पे मैच खेलेगा तो क्या कर पाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स की, जिन्होंने जो अपने नौ मैच खेले अभी तक उसमें छह मैच जीता, तीन मैच हारे, इनके 27 27 पॉइंट्स है। और दोस्तों जो इन्होंने छह मैच जीता ना, छह मैच तो जीता तो सही, छह मैच में से तीन मैच में ना बोनस पॉइंट लेके भी आए। मतलब जो ये मैच जीत रहे थे तो मतलब ऐसे नहीं कि चलो बस जीत जा रहे थे, मतलब एक तरफा सभी टीमों को मैच हरा रहे थे, तभी तो यार छह जीत में से तीन मैच में बोनस पॉइंट लेके भी आए। कौन? प्रिटोरिया कैपिटल्स। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो I think Anrich Nortje, Will Jacks इनकी वापसी हो सकती है। बाकी अगर यहाँ पे विन फार्नेल कप्तान पूरी तरह से फिट हो जाएंगे तो उनकी भी वापसी हो सकती है आज के इस मैच में। अगर हम यहाँ पे इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो जब विल जैक्स और फिलिप सॉल्ट ओपन कर रहे थे तो शुरुआत जो हो रही थी बहुत ज़्यादा अच्छी हो रही थी। बीच में थोड़ा सा फिलिप सॉल्ट को चोट लगती है तो कुशल मेंडिस आते हैं, और पिछले मैच में जब फिलिप सॉल्ट फिट हो गए तो विल जैक्स को थोड़ा सा रेस्ट दिया गया। तो आई थिंक इस मैच में ना सोचेंगे चलो जैसी शुरुआत करी थी फिर से वैसी टीम बनाते हैं, क्योंकि अब ना यहाँ से ज़्यादा चेंजेस वेंजेस ना कर सकते। तो आई थिंक फिलिप सॉल्ट और विल जैक्स ओपन करते आएंगे, जो कि शुरुआत बहुत अच्छी कर रहे थे। थेनिस द वरियन की बात करें तो थेनिस द वरियन काफी गजब के फॉर्म में सभी मैचों में अपनी टीम के लिए रन बनाना है। रेलू रोसो की बात करें, इनको शुरुआत मिले 20, 25, 30 या 40 की पारी खेलते हैं, लेकिन लंबी पारी ना खेल पा रहे हैं। बाकी पिछले मैच में कॉलिन इंग्राम को मौका मिला, अच्छी पारी ना खेल पाए। जेम्स निशाम की बात करें तो बल्ले से जो इनका काम होता है ना कि आओ 10, 12, 15, 20 रन तेजी के साथ मारो, तो वैसा फिनिश कर रहे हैं। बाकी गेंदबाजी करने आते थे काता विकेट भी निकाले थे। बाकी जो भाई साहब जो इनकी गेंदबाजी है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे आनिस नोकिया की बात करें तो लगातार सभी मैचों में जबरदस्त गेंदबाजी करें। कप्तान वेन फार्नेल की बात करें, ये भी लगातार सभी मैचों में बढ़िया गेंदबाजी करें, विकेट निकाल रहे हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें ईथन बोज की, तो ईथन बोज भी बढ़िया गेंदबाजी करें। जोशुआ लिटिल को जब से मौका मिला ये भी ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहा है। तो अगर हम यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम की बात करें, चाहे बल्लेबाजी की बात करें या गेंदबाजी की बात करें तो या ऑलराउंडर्स की बात कर ले, सारे काफी गजब के फॉर्म में, जिसका जो रोल है वो अपना रोल काफी अच्छे से अदा कर रहा है, तभी ये लगातार बैक टू बैक मैचेस जीते हैं। दोस्तों Paarl Royals की बात करें, इन्होंने जो अपने नौ मैच खेले उसमें से चार मैच जीता, चार मैच हारे, एक मैच इनके नो रिजल्ट है, इनके उन्नीस पॉइंट्स है। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक कोई भी चेंज ना होगा, सेम Playing 11 के साथ ही उतरेंगे। जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है, जोश दबोस हमेशा बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन अभी जैसन रॉय भी फॉर्म में आ चुके हैं, बढ़िया बल्लेबाजी कर रहा है। तो जो अभी इनकी ओपनिंग जोड़ी है ना बिल्कुल परफेक्ट है। विहान लुबे की बात करें तो इनका यह है कि एक मैच में बढ़िया कर पाते, एक मैच में बढ़िया नहीं कर पाते, लेकिन जो इनके मतलब मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज है जैसे कप्तान डेविड मिलर, लगातार सभी मैचों में बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। हालांकि डेविड मिलर को हम मिडिल ऑर्डर का बल्लेबाज ना कह सकते हैं, हम फिनिशर कह सकते हैं। तो फिनिशर का रोल काफी ज्यादा अच्छे से अदा कर रहे हैं डेविड मिलर। लेकिन बाकी के बल्लेबाजों की बात करें जैसे कि डेन ब्लास, माइकल वन वेरेन की, तो वो मतलब किसी मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, किसी मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। तो अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो आधी अधूरी कहानी से, मतलब कुछ बल्लेबाज बढ़िया कर रहे हैं, कुछ बल्लेबाज बढ़िया नहीं कर पा रहे। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो इवान जोस, इवान जोस ने जब शुरुआत करी थी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे, लगातार सभी मैचों में आते थे, दो दो तीन तीन विकेट निकालते थे। लेकिन पिछले दो तीन मैचों से ना उनका रिदम उतने अच्छे से दिखा नहीं किसका, इवान जोन्स का। और तबरेज शम्सी की बात करें तो तबरेज शम्सी की भी वही कहानी रही कि मतलब शुरू से अभी तक स्ट्रगल करते नजर आ रहे हैं, एक आधा विकेट तो मिल जाता है लेकिन थोड़ा सा महंगे भी साबित होते हैं कौन, तबरेज शम्सी। लेकिन बेजोन फॉर्चून की बात करें और लुंगी एंगडी की बात करें, ये दोनों जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं। लुंगी एंगडी सभी मैच में किफायती भी रहते हैं, विकेट भी निकालते हैं। सेम कहानी बेजोन फॉर्चून की, सभी मैचों में जबरदस्त गेंदबाजी करते हैं, बिल्कुल किफायती रहते हैं और ढेर सारे विकेट निकालते हैं। तो जो इनकी गेंदबाजी है ना, यहाँ पर भी आधी अधूरी कहानी किसके, Paarl Royals की। तभी है ना एक मैच जीत रहे हैं, एक मैच हार रहे हैं। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो जो प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम है ना वो मुझे Paarl Royals से ज़्यादा बेहतर नजर आ रही है, जो परफॉर्मेंस है उससे दिख जाता है ना। तो यहाँ पे जो प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम है वो ज़्यादा बेहतर नजर आ रही है। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ और आपका भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी करता है। तो आप मेरा सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो सिक्सटी एंड फोर्टी का, sixty Pretoria Capitals and forty Paarl Royals। तो अगर आप यहाँ पे चाहे जो मजबूत टीम है प्रिटोरिया कैपिटल्स उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Paarl Royals अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग इसमें थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप रिस्क उठा सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो मैच है ना Paarl Royals अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया वो तो काफ़ी ज़्यादा फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में। तो आप पीछे क्यों भाई साहब, आप भी ज्वाइन करो और फ़ायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.